Students, this is video number 29 of current electricity. और इस वीडियो के अंदर हम कुछ प्रैक्टिकल चीज़ों के ऊपर बात करने वाले हैं, जैसे बल्ब्स, हीटर्स, मोटर्स, जो चीज़ें आप come you come across in your daily life, उन चीज़ों के ऊपर बात करेंगे। उनकी कुछ डाउट्स आपको दिमाग में होंगे, वो चीज़ें क्लियर करेंगे, हर चीज़ को, एस्पेक्ट को हम कवर करेंगे। तो इस टॉपिक का नाम मैंने इस टॉपिक का, इस वीडियो का नाम रखा है हमने electric power and electric energy. इस इलेक्ट्रिक पावर और इलेक्ट्रिक एनर्जी का मतलब ये है, आप अभी तक एक बात समझना कि अभी हम aapliances को लेके बात करेंगे जब, जैसे बल्ब मैं बोलूँगा आपको, बल्ब एक बल्ब है तो बल्ब की एक रेटिंग होती है, उसकी एक पावर आपको मालूम होगा, हंड्रेड what का बल्ब लाया मैं मार्केट से, 220 वोल्ट पे वो चलता था, चलता है। तो आपको ये तो ये, ये दे दी उसने पावर रेटिंग कि वो इतनी पावर मुझे देता है। ये आ गई उसकी वोल्टेज रेटिंग कि इतनी वोल्टेज दोगे तो वो इतनी पावर देगा। हाँ, अगर वोल्टेज आपने कम कर दी फिर वो इतनी पावर दे नहीं देगा। अगर तुम उससे 100 वॉट पावर लेना चाहते हो तो उसको वोल्टेज कितनी दो, 220। तुमने देखा भी होगा ये चीज, कभी-कभी वोल्टेज कम हो जाती है, ठीक है, फिर तुम स्टेबलाइजर से ऊपर करते हो, तो जो वोल्टेज कम होती है तो उस समय देखते हो बल्ब डिम हो जाता है, तब वो 100 वॉट जितनी एनर्जी आपको, पावर आपको नहीं देता। तो ये छोटी मोटी बातें हम बड़ी डिटेल में बात करने वाले हैं। काफ़ी इंटरेस्टिंग प्रॉब्लम्स इस वीडियो, इस वीडियो नहीं, इस टॉपिक के अंदर हम कवर करने वाले हैं। तो एक चीज़ ये, दूसरा ये कि कोई भी अप्लायंस होगा ना, आपके लिए वो सर्किट एलिमेंट है, and that circuit element is resistance. अभी फॉर the timing सिर्फ रेजिस्टेंस। वैसे रेजिस्टेंस, इंडक्टर और कैपेसिटर तीनों चीज़ें लगी होती हैं हमारे aapliances में, लेकिन for the time being from eleventh and twelfth point of view, अभी फॉर the time being आपके दिमाग में सिर्फ रेजिस्टर, मैं बल्ब बोलूं आपको रेजिस्टर नजर आना चाहिए, मैं हीटर बोलूं आपको रेजिस्टर नजर आना चाहिए, मैं आपको मोटर बोलूं आपको रेजिस्टर नजर आना चाहिए। तो इसलिए don't complicate the things. मैं अभी सिर्फ रेजिस्टर ही, बल्ब मैं बोलूंगा तो मैं बोलूंगा दो बल्ब सीरीज में लगे हैं तो आपको दो रेजिस्टर नजर आने चाहिए सीरीज में। मैं बोलूंगा दो बल्ब पैरेलल में, दो हीटर्स पैरेलल में लगे हैं तो आपने, आपको दो रेजिस्टर पैरेलल में नजर आने चाहिए। That is कुछ नहीं इसके अंदर, मैं बताऊंगा आपको डिटेल में। जैसे अभी जैसे ये वाले बल्ब की मैंने बात की तो आपको वही, जैसे ये रेजिस्टर है, इस रेजिस्टर में से अगर I current pass करेगी, इसमें से I current pass करेगी, इसकी रेजिस्टेंस कितनी है, आर, इसकी रेजिस्टेंस है आर। तो इसकी जो, इसके अंदर जो पावर कंज्यूम होगी, ठीक है, पावर का फॉर्मूला होता है V I, voltage into current, याद रखोगे आप, voltage into current. Voltage resistor के क्रॉस कितनी है, इस वो रेजिस्टर के क्रॉस वोल्टेज कितनी है, I R into आई, तो फॉर्मूला क्या बन गया, आई स्क्वायर are.
फॉर्मूला क्या बन गया? आई स्क्वायर आर। तो this is I square R. इसलिए पावर का फॉर्मूला we आई भी है, आई स्क्वायर आर भी है। और एक और इंटरेस्टिंग बात बताता हूं, वी रख दो इधर, आई की जगह लिख दो वी बाई are, तो फॉर्मूला क्या बन गया? वी स्क्वायर अपॉन आर। मतलब इधर मेरे को सामने सामने नजर आ गई एक छोटी सी बात कि एक अप्लायंस रेजिस्टर, कुछ भी रेजिस्टर की जो पावर का फॉर्मूला बना वो क्या बना? V I, I square R या वी स्क्वायर अपॉन आर। कुछ भी बोल लो डिपेंडिंग अपॉन द सिचुएशन। ज्यादातर हम ये और ये यूज करने लगे हैं जब हम aapliances की बात करेंगे, याद रखना ये इतनी बात प्लीज, ठीक है, इतनी सी बात आप याद रख लेना। हम जो ज़्यादातर बात करेंगे आई स्क्वायर आर ज़्यादा, नंबर वन लेवल पे हम आई स्क्वायर आर यूज़ करते हैं, नंबर टू लेवल पे हम ये यूज़ करते हैं, ये हम हार्डली यूज़ करने वाले हैं, ठीक है। तो ये तीन फॉर्मूलाज आपको मैंने बता दिए। हम थोड़ा आगे बढ़ते हैं, मैं आपको क्लियर करता हूँ पावर और एनर्जी के बारे में। अभी तक तो सिर्फ पावर की बात की, एनर्जी की बात की ही नहीं। अगर एनर्जी का एस्पेक्ट लेना है ना तो टाइम भी देना पड़ेगा। टाइम की तो बात ही नहीं की मैंने अभी तक, जो आपके साथ छोटी सी बात की। अगर टाइम की भी बात करोगे तो फिर एनर्जी की बात हो सकती है, अभी उस पर बात करूंगा। An electric current of 4 ampere flows through a 12 ohm resistor. Simple. Electric current of, simple simple question है बहुत। 4 एम्पियर मतलब कांस्टेंट करंट, पहली बात ये भी याद रख लो, ठीक है। Constant current 4 ampere passes through 12 ohm resistor. NCERT question है इसलिए इंपॉर्टेंट होते हैं। एनसीईआरटी नॉर्मली प्रैक्टिकल बातों पे ज़्यादा बात करना पसंद करते हैं जो हमारे यूज़ होती हैं आगे जाके। बाकी बुक्स फालतू बातें करती रहेंगी, लेकिन एनसीईआरटी जो है वो बिल्कुल प्रैक्टिकल जो चीज़ें होती हैं ना उस पर ज़्यादा बात करना पसंद करती है। अभी बहुत सी प्रॉब्लम आपको एनसीईआरटी की करवाने वाला हूं मैं, और एनसीईआरटी में आप देखना वो ज़्यादातर यही बात करेगा जो आपने डे टू डे लाइफ में देखा होता है, उसी की बात करेगा। An electric current of 4 ampere flows through a 12 ohm resistor. What is the rate at which heat energy, rate at which heat energy, ये पावर हो गई, घबराना नहीं, ये पावर हो गई, रेट है ना, rate of doing work, capacity to do work is energy, rate of doing work is power. तो ये पावर पूछी है प्रोड्यूस। वैसे भी, वैसे भी एनर्जी निकाल ही नहीं सकता मैं इधर, क्योंकि टाइम ही नहीं दिया है। टाइम देगा तो एनर्जी निकाल पाऊंगा, ठीक है। आप देखो तो ये आ गया आई स्क्वायर आर, अभी मैंने फॉर्मूला बताया, निकल गई पावर, खत्म हो गया, यही पूछा था, निकाल दिया। अगर मान लो उसने 2 सेकंड्स भी दिए होते, अपनी कॉपी पे नोट करके रखना, क्वेश्चन के अंदर से क्वेश्चन बता रहा हूं, अगर 2 सेकंड्स दिए होते कि ये वाली करंट 2 सेकंड्स के लिए पास कर रही है, बताओ कितनी हीट एनर्जी फ्लो करेगी। अब रेट नहीं निकालना है, अब हीट एनर्जी निकालनी है, कितनी हीट एनर्जी यहां जनरेट होगी, तो मल्टीप्लाइड बाय 2, खत्म। प्रॉब्लम चेंज कब होगी मैं आपको बताता हूँ। इसी प्रॉब्लम को मैं एक और तीसरी प्रॉब्लम कराने लगा हूँ इसी प्रॉब्लम के साथ, नोट करोगे कॉपी पे सभी। यही 12 ओम का रेजिस्टर है, करंट फ्लो कर रही है two T for zero to two seconds, मतलब दो सेकेंड्स हुए, जीरो टू टू सेकेंड मतलब टू सेकेंड्स के लिए टू टी करंट फ्लो करी। तो अब बताओ हीट एनर्जी कितनी आई। पावर निकालने के लिए कोई मुश्किल नहीं है, आपको क्या निकालना है, हीट एनर्जी निकालनी है। तो हीट एनर्जी कितनी होगी, देखो मैं बताता हूँ, फॉर्मूला क्या लगाएँगे मैं बताता हूँ। इंटीग्रेशन, वेरिएबल करंट है इसलिए लिख के रखोगे, वेरिएबल करंट होगी तो हम यही करेंगे। Zero to T, zero to two डाल देना यहां, ठीक है। I square R D T खत्म। आई स्क्वेयर आर टी नहीं डी टी, डी टी को इंटीग्रेट करना है कहां से कहां तक, जीरो टू, आ गया आंसर। कुछ नहीं, टी स्क्वायर की इंटीग्रेशन आपको आती है, T cube upon three, three और ट्वेल्व कट जाएंगे, आंसर निकालना आराम से, कुछ नहीं है मुश्किल इसमें। ये खुद करने वाली प्रॉब्लम है आपकी। How many electrons flow through a filament of filament, filament किसको बोलते हैं मालूम होना चाहिए आपको। बल्ब के साथ जैसे बल्ब है ना आपका, ऐसे आपका बल्ब है, इस बल्ब में यहाँ पे ऐसे करके ऐसे करके एक वायर होती है। आजकल ये वाले बल्ब खत्म हो गए हैं, लेकिन ये उसी की बात हो रही है, इसको बोलते थे फिलामेंट। टंगस्टन का होता है ये फिलामेंट। नहीं भी समझ आए तब भी कोई फर्क नहीं पड़ता, हमारे लिए ये मैटर करता है। इलेक्ट्रिक लैम्प भी बोलते हैं बल्ब को। पर सेकेंड निकालना है, यानी पावर निकाल, पावर की बात है, ठीक है। क्या है, how many electrons, electrons निकालने हैं मुझे यहाँ। इलेक्ट्रॉन्स निकालने के लिए पहले करंट निकाल लो, और करंट क्या होती है, क्यू बाई टी। क्यू कितना होता है, एन ई, पर सेकेंड बोला है तो वन हो गया, ये खत्म। यहाँ से आई निकाल लेना। आई कैसे निकालोगे, I square R, V square upon R, ये लो वी दिया ना, आई नहीं ना दिया। एक मिनट एक मिनट, मैं कुछ गड़बड़ तो नहीं कर रहा हूँ। आप इसमें पहले रजिस्टर निकालोगे, रेजिस्टेंस मैं बताता हूँ। अच्छा अच्छा, सिक्सटी वॉट है और वो ये, तो इधर से आपको sixty equal to V square upon R कर लो, R equal to V square upon sixty कर लेना, इधर से आपको आर मिल जाएगा, ठीक है। V upon I, V upon R करना, करंट मिल जाएगी, ठीक है। We upon are करना, करंट मिल जाएगी। करंट जैसे ही मिली, करंट जैसे ही मिली तो करंट को क्या होती है, करंट किसके बराबर होती है, चार्ज अपॉन टाइम। चार्ज किसके बराबर होता है जब इलेक्ट्रॉन्स की बात आ जाती है, तो quantization N E upon T, खत्म हो गया। टी वन दिया हुआ है आपको, खुद करो।